नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, M2m classes में सभी का स्वागत है। दोस्तों आज UP PCS और RO ARO का GS का प्रैक्टिस सेट नंबर 29 देखते हैं। इससे पहले 28 हमने अच्छे से समझ लिए हैं, सभी प्लेलिस्ट में है, वहाँ पर जाकर के देख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और शेयर भी कर दो, जिससे कि सभी को टाइम टू टाइम क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और देखो डेली क्लास जो होती है ये दोपहर के 2 बजे होती है फिक्स, GS के क्वेश्चन इसमें हम देखते हैं, ठीक है। तो महत्वपूर्ण क्लास है। अब स्टार्टिंग करते हैं पहले क्वेश्चन को, अच्छे से मेरे साथ देखते रहना और सभी का साथ ही साथ आंसर भी कमेंट बॉक्स में देते रहना। जैसे देखो पहला क्वेश्चन है इसमें, कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख का समय निम्न में से कौन सा है? जो कनिष्क का सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख है उसका समय पूछा है। 78 ईस्वी, 81 ईस्वी, 98 ईस्वी या 121 ईस्वी। देखो कनिष्क राजा बना था 78 ईस्वी में। इसने अपने शासनकाल के तीसरे वर्ष में, इसी के तीसरे वर्ष में यानी कनिष्क के शासनकाल के तीसरे वर्ष में इसके वो संत हुए थे, बौद्ध संत बाला, उनके द्वारा द्वारा सारनाथ में ये बोधिसत्व प्रतिमा लेख जो है स्थापित कराया गया था। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 81 ईस्वी में, ठीक है, याद कर लेना 81 ईस्वी में। और देखो कनिष्क जो थे ये बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और इसी में ये चर्चा मिलती है, जो ये सारनाथ बौद्ध प्रतिमा है इसी में ये बौद्ध धर्म का अनुयायी होने के बारे में ये चर्चा मिलती है इसमें, ठीक है। और ये लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है और ये मथुरा मूर्ति जो है, मथुरा मूर्ति शैली में निर्माण हुआ है इसका, मथुरा शैली जो है उसमें ये मूर्ति उसी में बनी हुई है। और देखो एक मथुरा में एक कनिष्क की बिना सिर वाली मूर्ति भी मिलती है। कहाँ से मिलती है? मथुरा से मिलती है, याद रखना। वैसे इसकी राजधानी पुरुषपुर, पुरुषपुर हुआ करती थी, ठीक है, लेकिन इसकी दूसरी राजधानी मथुरा भी थी कनिष्क की, ठीक है। कुषाण वंश का शासक हुआ है कनिष्क, काफ़ी फेमस हुआ है। कुषाणों के टाइम में ही प्योर गोल्ड कॉइन चलाए गए थे। देखो बात हो गई है सोने के सिक्कों की, तो बता दूं आपको सबसे पहले जो सोने सोने के सिक्के चलाए गए थे भारत में हिंद यूनानियों के द्वारा चलाए गए थे और शासक था मिनांडर। मिनांडर को श्रेय दिया जाता है भारत में सबसे पहले स्वर्ण सिक्के चलाने का। लेकिन यह भी पूछा जा सकता है कि मुस्लिम शासक कौन था जिसने भारत में स्वर्ण सिक्के चलाए थे। तो देखो मोहम्मद बिन कासिम था और भारत पर आक्रमण करने वाला भी मोहम्मद बिन कासिम था, भारत पर पहला मुस्लिम, ठीक है। इसने आक्रमण किया था 712 एडी में और जो सिंधु का शासक हुआ था दाहिर, उस पर किया था इसने, ठीक है। देखो यूरोपियों के द्वारा भी चलाए गए थे। यूरोपियों में सबसे पहले स्वर्ण सिक्के चलाए थे डचों ने, और कुषाणों में विम कटफिसस हुआ है उसने चलाए थे, और कुषाण के टाइम में ही सबसे प्योर गोल्ड कॉइन चलाए गए थे, ठीक है। और देखो संख्या में सबसे अधिक स्वर्ण सिक्के भी पूछे जाते हैं, तो गुप्त काल में चलाए गए थे संख्या में, ठीक है। और देखो शीशे के सिक्के किसने चलाए थे? सातवाहनों के द्वारा चलाए गए थे। तांबे के सिक्के सर्वाधिक किसने चलाए थे? कुषाणों ने चलाए थे। कुषाण वंश में तांबे के सिक्के सबसे अधिक चलाए गए थे, लेकिन सोने के सबसे अधिक सिक्के चलाए गए थे गुप्त काल में। प्योर गोल्ड गोल्ड कॉइन चलाए गए थे कुषाण वंश में ही, ठीक है। तो याद रखना।
तो इसका ये सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से कौन सा एक गुप्तकालीन भूमि का प्रकार है? गुप्तकालीन भूमि का प्रकार कौन सा है इसमें से? वास्तु, चरागाह, क्षेत्र या ये सभी? बताइए। देखो वास्तु, चरागाह और क्षेत्र ये सभी जो हैं गुप्तकालीन भूमि के प्रकार हुआ करते थे। तो देखो इसका सही जवाब तो हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, क्षेत्र जो होता था ये खेती के लिए उपयुक्त भूमि थी। ठीक है, क्षेत्र क्या था गुप्तकाल में? खेती के लिए उपयुक्त भूमि। और जो ये वास्तु था, ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है वास्तु, ये वास करने योग्य भूमि को वास्तु कहा जाता था गुप्तकाल में। जो वास करने योग्य भूमि हुआ करती थी उसको वास्तु कहा जाता था। लेकिन इसमें ये चरागाह दिया हुआ है, चरागाह ये पशुओं के लिए चारा योग्य भूमि थी जिसको चरागाह कहा जाता था। इसके नाम में ही जाहिर हो रहा है कि चरागाह क्या हुआ करता था गुप्तकाल में, पशुओं के लिए चारा योग्य भूमि जो थी उसको चरागाह कहा जाता था। देखो एक खिल भूमि और हुआ करती थी, खिल, उसको किस नाम, किस, किस लिए क्या, क्या कहते थे? जो खिल जो होती थी, खिल भूमि जो होती थी, जोती नहीं जाती थी, उसे खिल कहा जाता था। गुप्त काल में वह भूमि जो जोती नहीं जाती थी उसको खिल भूमि कहा जाता था। और देखो अप्रहत भी होती थी, एक लिख देता हूँ, अप्रहत, ये भूमि भी होती थी गुप्त काल में। ये बिना जोती गई भूमि, जंगली भूमि होती थी। लेकिन ये देखो खिल भी थी, वो भी जोती नहीं जाती थी, लेकिन वो जंगली नहीं होती थी। अप्रहत जो भूमि होती थी वो भी नहीं जोती जाती थी, लेकिन वो जंगली होती थी। ठीक है, याद रख लेना। ये सभी गुप्तकालीन भूमियों के उदाहरण हैं। निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन का प्रारंभ किया था? खिलाफत आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था? शौकत अली, मोहम्मद अली, शरीयतुल्लाह, अबुल कलाम आज़ाद। बताइए किसने खिलाफत आंदोलन का प्रारंभ किया? देखो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, शौकत अली। शौकत अली और इसके साथ मोहम्मद अली भी थे, इन्होंने खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की थी। देखो इसमें ऑप्शन दोनों ही सही हैं। ये देखो खिलाफत आंदोलन में तो दोनों हैं ना, ये मोहम्मद अली भी है, शौकत अली भी है। एक सेकंड, एक से-, ओ सॉरी, देखो इसमें ऑप्शन इस हिसाब से दिए हुए हैं, मैंने समझा चारों में से ही छांटने। तो देखो खिलाफत आंदोलन का जो प्रारंभ किया था शौकत अली और मोहम्मद अली के द्वारा किया गया था। तो एक और दो इसके सही जवाब हो जाएंगे, दोनों ही सही हैं। देखो खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हुई थी 1919 में, याद कर लेना कब हुई थी, 1919 में।
ठीक है, याद रखना 1919 में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और देखो पूछा जा सकता है कि खिलाफत आंदोलन क्यों हुआ था। देखो तुर्की में साम्राज्य था, उसका विभाजन कर दिया गया था, तो उसी के विरोध में ये भारत में शुरू हुआ था खिलाफत आंदोलन। और इसी आंदोलन को शुरुआत किया था ये दोनों भाई थे, मोहम्मद अली और शौकत अली, ठीक है। और महात्मा गांधी ने इस खिलाफत आंदोलन को हिंदू मुस्लिम एकता का सुनहरा अवसर कहा था। खिलाफत आंदोलन को मोहम्मद महात्मा गांधी ने सुनहरा अवसर कहा था हिंदू मुस्लिम एकता के लिए। और देखो 17 अक्टूबर 1919 को सबसे पहली बार अखिल भारतीय स्तर पर खिलाफत दिवस मनाया गया था। कब? 17 अक्टूबर को, ठीक है, 17 अक्टूबर 1919 को खिलाफत दिवस मनाया गया था। तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसमें दीवान ए वजारत विभाग का प्रमुख वजीर होता था। दीवान ए वजारत विभाग का जो प्रमुख होता था वजीर होता था, जो लगान कर व्यवस्था आदि की देखभाल करता था। दूसरा है इसमें वजारत का स्वर्ण काल खिलजी काल को कहा जाता है। अब बताओ इसमें से कौन सा सही है दोनों में से। देखो दीवान ए वजारत विभाग का जो प्रमुख होता था वो वजीर होता था, जो लगान कर व्यवस्था आदि की देखभाल करता था, ठीक है। तो देखो पहला तो इसमें सही है। दूसरा इसमें वजारत का स्वर्णकाल क्या खिलजी काल को कहा जाता है? लेकिन इसमें ये दूसरा देखो जो वजारत का स्वर्णकाल है ये खिलजी काल को नहीं कहा जाता है, ये इसमें गलत है। क्यों गलत है? कि जो वजारत का स्वर्णकाल है वो कहा जाता है तुगलक काल को। किसको? तुगलक काल को। देखो तुगलक काल का जो वंश रहा था वो 1320 से लेकर के तेरह सौ, चौदह सौ चौदह तक रहा था, 1320 से 1414 तक। और तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा की गई थी, ठीक है। तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा ही जो दिल्ली में, दिल्ली के आसपास जो पहाड़ी एरिया था उस जगह पर तुगलकाबाद नगर की एक स्थापना की गई थी। और ऐसा कहा जाता है गयासुद्दीन तुगलक के बारे में कि नहरों का निर्माण करने वाला यह पहला शासक हुआ है गयासुद्दीन तुगलक। लेकिन सबसे अधिक नहरों का, नहरों का निर्माण करने का जो श्रेय दिया जाता है वो फिरोज शाह तुगलक को दिया जाता है, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक को, तुगलक वंश का ही आगे शासक हुआ है, ठीक है। और देखो इसी का गयासुद्दीन तुगलक का पुत्र था जोना खां, जोना खां जो आगे बनेगा फिर शासक मोहम्मद बिन तुगलक नाम से, ठीक है। तो ये तुगलक वंश काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बताने को बहुत कुछ है इसमें, लेकिन टाइम ज़्यादा लग जाता है, तो अच्छे से पढ़ना। दिल्ली सल्तनत को जितने वंश हुए हैं सभी को अच्छे से रट, रट लेना, ठीक है। तो देख लो इसमें कौन सा सही है, केवल पहला सही है, दूसरा इसमें गलत है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, नीचे दिए गए कथन, इन कथन अब आपको देखना है, कालानुक्रम में लिखना है आपको कौन सा पहले हुआ है, भारत के विभाजन के रूप में हुई है। देखो मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, मुस्लिम लीग का जन्म, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान प्रस्ताव का पारित किया जाना। अब इसमें से देख लो कौन सा सबसे पहले हुआ है, कब कब टाइम हुआ है, पहले तो ये जान लो। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, तो देखो ये उन्नीस सौ उन्नीस, सॉरी उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ नौ जो मोर्ले मिंटो आया था, मोर्ले मिंटो सुधार जो अधिनियम था उससे संबंधित है ये मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था। ठीक है, मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था? ये ढाका में हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना, और 30 दिसंबर 1906 को हुई थी। ठीक है, 30 दिसंबर 1906 को याद कर लेना मुस्लिम लीग की स्थापना। कोई बता सकता है किसने की थी इसकी स्थापना? और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया गया था बताइए। देखो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस ये 16 अगस्त 1940 को मुस्लिम लीग द्वारा ही मनाया गया था, तो इसमें कर देता हूँ मैं 1940। ठीक है, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया जाना, ये कब पारित किया गया था? तो देखो मुस्लिम लीग के द्वारा जो पाकिस्तान प्रस्ताव है वो 23 मार्च 1940 को पारित किया गया था। कहाँ पर किया गया था? लाहौर अधिवेशन में। ठीक है, लाहौर अधिवेशन में 1940 में, ये भी ठीक है। तो देख लो इसमें सबसे पहले कौन सा आएगा? सबसे पहले तो 1906 का आएगा मुस्लिम लीग, दो आएगा, उसके बाद 1909 वाला आएगा जो ये मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था थी मोर्ले मिंटो, तो एक आएगा। उसके बाद आएगा मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया जाना 1940, चार आएगा। और सबसे एंड में आएगा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस जो 1940 में मनाया गया था मुस्लिम लीग के द्वारा। ठीक है, ये तीन आएगा। दो एक चार तीन इसका सही जवाब हो जाएगा, दो एक चार तीन, तो ऑप्शन बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य कौन सा नहीं है? Australia, UK, France and USA. बताइए। देखो इसमें संयुक्त राष्ट्र संघ की बात हुई है तो एक मिनट में आपको संक्षेप में सब कुछ बता देता हूँ संयुक्त राष्ट्र संघ के। देखो इसके बारे में समझो, जैसे कि द्वितीय युद्ध हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध जो चला था उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के 1945 तक चला था। ठीक है, उस युद्ध के बाद जैसे विश्व में अशांति का माहौल स्थापित हो गया था, तो विश्व में शांति स्थापित करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचा गया था। ठीक है, इसके निर्माण के लिए सबसे पहले अगस्त 1944 में वाशिंगटन में एक सम्मेलन बुलाया गया था जो दो महीने चला था। उसके बाद 50 देशों ने संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र था उस पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, फिर 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। कब? 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। इसी वजह से 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। और देखो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो नाम है वो अमेरिका के राष्ट्रपति हुए हैं फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, उन्होंने रखा था। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या वर्तमान में एक है और भारत इसका संस्थापक सदस्य है। देखो, संयुक्त राष्ट्र संघ की जो कार्य करने की भाषाएं हैं वो तो दो भाषाएं हैं, जैसे अंग्रेजी और फ्रेंच हैं दोनों, लेकिन इनके अलावा चीनी भी है जिसे मंदारिन भी कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा रशियन है, अरबी भी है और स्पेनिश है। तो इन भाषाओं को भी इसमें मान्यता प्राप्त है। देखो, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के बारे में बात करें तो कुल अंग हैं छः संयुक्त राष्ट्र संघ में, जिसमें हम शामिल करते हैं महासभा को, सुरक्षा परिषद को और आपका आर्थिक एवं सामाजिक परिषद को, प्रन्यास परिषद है और एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है और सचिवालय। तो कुल मिलाकर के संयुक्त राष्ट्र संघ में कुल छः अंग हैं इसके। जैसे देखो, सबसे पहले महासभा है इसका, इसमें सभी देशों के प्रतिनिधि शामिल होते हैं, इसलिए इसको विश्व की लघु संसद कहा जाता है। किसको? महासभा को, ठीक है। महासभा के प्रतिनिधियों के जो द्वारा एक वर्ष के लिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। इसमें भारत की एकमात्र महिला इसमें अध्यक्ष रही हैं और विश्व की भी वो महिला अध्यक्ष रही हैं महासभा की, उनका नाम है विजय लक्ष्मी पंडित। दूसरा बताया मैंने इसमें अंग आपको सुरक्षा परिषद, जो इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो इसमें पूछा है कि सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य कौन सा नहीं है। तो देखो, इसमें ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है ऑस्ट्रेलिया, ये नहीं है। इसमें स्थायी सदस्य हैं पाँच और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। जैसे स्थायी की बात कर लें तो अमेरिका है, चीन है, फ्रांस है, रूस है और ब्रिटेन है। लेकिन जो अस्थायी सदस्य होते हैं ये दो वर्षों के लिए चुने जाते हैं, ये बदलते रहते हैं, ठीक है, ये कोई फिक्स नहीं है। और देखो, सुरक्षा परिषद का जो कार्य होता है, सुरक्षा परिषद ही महासभा से जो महासचिव है उसकी नियुक्ति की सिफारिश करती है और विश्व में शांति बनाए रखने का कार्य भी सुरक्षा परिषद का ही होता है। एक है आपका आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, बताया मैंने आपको। आर्थिक एवं सामाजिक परिषद जो है यूएनए के जो आर्थिक और सामाजिक कार्य होते हैं उनके आर्थिक और सामाजिक परिषद उसके लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है। इसकी जो बैठक होती है एक वर्ष में दो बार होती है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की। एक बैठक होती है इसमें अप्रैल में जो होती है न्यूयॉर्क में, एक बैठक होती है इसमें जुलाई में जो होती है जिनेवा में, ठीक है। ये भी हो गए तीन महीने कितने बता दिए, महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। तो देखो, एक होता है प्रन्यास परिषद। प्रन्यास परिषद जो होता है संयुक्त राष्ट्र में, इसका कार्य होता है अविकसित देशों की सहायता करना, ठीक है। एक है इसमें न्यायालय। न्यायालय के बारे में बात करें तो देखो, न्यायालय की स्थापना की गई थी, जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है उसकी तीन अप्रैल उन्नीस सौ चालीस को की गई थी, उन्नीस सौ चालीस को, ठीक है। इसका मुख्यालय नीदरलैंड में है, नीदरलैंड के द हेग में, ठीक है। और देखो, इसमें जो न्यायाधीशों की संख्या है वर्तमान में पंद्रह है। कुल कितने न्यायाधीश हैं उसमें न्यायालय में? पंद्रह। और उसमें भाषाएं कौन सी हैं? अंग्रेजी और फ्रेंच हैं। यानी एक से अधिक न्यायाधीश जो है किसी राष्ट्र का इसमें नहीं हो सकता है। और इसकी जो गणपूर्ति है, यानी इसको न्यायालय को चलाने के लिए न्यायालयों की संख्या की जो गणपूर्ति होती है, कम से कम वो इसमें नौ न्यायाधीश होने चाहिए जब न्यायालय चलता है, ठीक है। और छठवां अंग है इसका सचिवालय। सचिवालय महत्वपूर्ण अंग है, उसके बारे में बता दूं।
कि जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ है उसके नित्य प्रतिदिन यानी दिन प्रतिदिन के कार्यों को करने के लिए एक सचिवालय होता है संयुक्त राष्ट्र संघ में। और देखो संयुक्त राष्ट्र संघ में महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें दस हज़ार कर्मचारी इसमें कार्य करते हैं, दस हज़ार से अधिक ही। और इसमें सबसे बड़ा अधिकारी जो होता है महासचिव होता है। और देखो संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला महासचिव भी पूछा जाता है, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन हो जाता है वो। तो कौन थे? त्रिगवेली थे। एक मिनट लिया होगा मैंने, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र संघ कंप्लीट बता दिया, अच्छे से रट लेना इसको, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? अरुणा आसफ अली, एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, विजय लक्ष्मी पंडित। बताइए कौन सा होगा इसमें गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचयिता? क्वेश्चन नंबर सात, देखो इसका सही जवाब होगा सरोजनी नायडू, ठीक है, सरोजनी नायडू ऑप्शन सी हो जाएगा। ये उत्तर प्रदेश की और भारत की सबसे पहली महिला राज्यपाल भी हैं, ठीक है, सरोजनी नायडू। इन्होंने कानपुर का अधिवेशन हुआ था 1925 में, उसमें अध्यक्षता की थी। कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था इनसे पहले हुआ था 1924 में बेलगाम अधिवेशन, जिसमें महात्मा गांधी के द्वारा अध्यक्षता की गई थी। और देखो एयरफोर्स की जो ट्रेनिंग होती है वो बेलगाम में ही होती है, कर्नाटक में ही, ठीक है, याद रखना। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, पहला दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन जिसको सार्क कहते हैं, इसका सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? पहला दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन का ढाका में, नई दिल्ली संगठन का ढाका में, नई दिल्ली में, काठमांडू या कराची में? बताइए। देखो सार्क का पहला सम्मेलन जो है बांग्लादेश की राजधानी ढाका में किया गया था और ये चला था सात से आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ढाका हो जाएगा, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और देखो इसकी जो स-, इसका जो सचिवालय है उसकी स्थापना सोलह जनवरी उन्नीस सौ सतासी को की गई थी। सार्क का सचिवालय, इसकी स्थापना कब की गई थी? सोलह जनवरी उन्नीस सौ सतासी को। सार्क में कुल आठ देश शामिल हैं, जैसे आपका एक है अफगानिस्तान, भारत के पड़ोसी हैं सभी, बांग्लादेश, भूटान, भारत भी है इसमें, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ये आठ देश हैं सार्क में शामिल हैं, ठीक है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला निम्न में से कौन है? विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? कोनेरू हम्पी, जूडिथ पोलगर, तानिया सचदेव या इनमें से कोई नहीं? बताइए। विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता पहली भारतीय महिला कौन है जीतने वाली? तो देखो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, कोनेरू हम्पी। विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं और उन्होंने, इन्होंने ये जो खिताब जीता था 2019 में जीता था कोनेरू हम्पी ने, उज्बेकिस्तान में हुआ था, उज्बेकिस्तान के समरकंद में 2023 के विश्व रैपिड जो शतरंज चैंपियनशिप है महिलाओं की व्यक्तिगत प्रतियोगिता में इन्होंने रजत पदक जीता था, ठीक है, दो हज़ार में तो इन्होंने विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीती थी, लेकिन उज्बेकिस्तान के समरकंद में 2023 में इन्होंने विश्व रैपिड शतरंज जो चैंपियनशिप हुई उसमें इन्होंने रजत पदक जीता था। ठीक है, ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसमें केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण लाल बहादुर शास्त्री के प्रधानमंत्री रहने के काल में गठित हुआ था। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण जो है लाल बहादुर शास्त्री के प्रधानमंत्री रहने के काल में गठित हुआ था क्या? दूसरा, इसमें सीएटी के सदस्य न्यायिक तथा प्रशासनिक दोनों क्षेत्रों से लिए जाते हैं। तो इसमें बताओ कौन सा सही होगा। तो देखो इसमें पहला तो ये गलत है क्योंकि उस टाइम लाल बहादुर शास्त्री नहीं थे, उस टाइम थे लाल राजीव गांधी। कौन थे? राजीव गांधी थे, उन्हीं के टाइम में हुआ था उन्नीस सौ पिचासी में केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का गठन। कब हुआ था? उन्नीस सौ पिचासी में। ठीक है, और सीएटी के सदस्य न्यायिक तथा प्रशासनिक दोनों क्षेत्रों से लिए जाते हैं। तो देखो ये सही है, इसमें दूसरा सही है, केवल दो सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारतीय संविधान में निम्नलिखित वरीयता क्रम, वरीयता क्रम के पदों में कौन सा क्रम सही है? देखो इसमें पहला है भारत के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य चुनाव आयुक्त, राज्यों के मुख्य, सॉरी इसमें अलग-अलग दिया हुआ है, वरीयता क्रम देखना है, सबसे ऊंचाई पर कौन है फिर उसके नीचे। देखो पहले में दिया हुआ है सबसे ऊपर है मुख्य न्यायाधीश, उसके नीचे मुख्य चुनाव आयुक्त, राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्यों के राज्यपाल, फिर है राज्यों के राज्यपाल, भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्य चुनाव आयोग, राज्यों के राज्यपाल, राज्यों के मुख्यमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश। बताइए इन चारों में से। और चौथा और है भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्यों के राज्यपाल, मुख्य चुनाव आयुक्त और राज्यों के मुख्यमंत्री। तो देख करके बताओ इनमें से सबसे पहले स्थान पर कौन है, पहले तो ये देख लो। देखो वरीयता क्रम के बारे में बताऊं, अगर वरीयता क्रम देखोगे भारत में तो सबसे पहले स्थान पर तो राष्ट्रपति आएगा, ठीक है, राष्ट्रपति नहीं है इसमें। दूसरे स्थान पर आता है उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति भी नहीं है इसमें। और आपका तीसरे स्थान पर आता है भारत का प्रधानमंत्री, देखो प्रधानमंत्री भी नहीं है तो तीनों तो होंगे नहीं, तीन तो है ही नहीं इसमें। चौथे स्थान पर आता है वरीयता क्रम में भारत राज्यों का राज्यपाल, तो देख लो राज्यपाल इसमें किस किस में पहले स्थान पर दिया हुआ है। तो देखो बी और सी में दिया हुआ है, इस वजह से डी और ए तो कट ही जाएंगे इसमें, ठीक है। चौथे स्थान पर राज्यपाल आता है, राज्यपाल के बाद आता है भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति हैं वो आते हैं, वो भी नहीं दिए हुए हैं। एक सेकंड पानी पी लेता हूँ।
ठीक है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति के बाद आएगा भारत का जो मुख्य न्यायाधीश है वो। तो राज्यपाल के बाद भारत का मुख्य न्यायाधीश देख लो, तो बी में दिया हुआ है और सी में नहीं दिया हुआ है, तो सी कट गया, आंसर बचा केवल बी। ठीक है, भारत का मुख्य जो न्यायाधीश है वो आएगा इसमें। उसके बाद उप प्रधानमंत्री आते हैं, उप प्रधानमंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री आते हैं फिर, और देख सकते हो यही क्रम हो जाएगा, राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्य चुनाव आयुक्त हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अब देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर कौन सा आयोग, क्वेश्चन नंबर बारह। इसमें देखो क्या दिया हुआ है, कथन और कारण से संबंधित है। पहला कथन है इसमें कि भारत संघ में मंत्री परिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी होती है क्या? बताइए। जो मंत्री परिषद होती है संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी होती है। कारण इसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने के लिए पात्रता रखते हैं। पहला बताओ पहले तो। देखो इसमें पहला है, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है और इसमें ये गलत दिया हुआ है कि भारत में मंत्रिपरिषद जो होती है संयुक्त रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ना कि राज्यसभा के। जैसे आर्टिकल है पचहत्तर का तीन, उसमें दिया हुआ है कि जो मंत्रिपरिषद होती है केंद्र की वो सामूहिक रूप से निम्न सदन होता है लोकसभा, उसके प्रति उत्तरदायी होती है, इस वजह से ये गलत है। और देखो राज्यसभा जो होती है, राज्यसभा को मंत्रिपरिषद में अविश्वास जो प्रस्ताव है उसको पारित करने की शक्ति नहीं होती है, यानी ओनली इसको पारित करने की शक्ति लोकसभा के पास होती है। अगर ये जो अविश्वास प्रस्ताव है अगर ये पारित हो जाता है तो मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना होता है। ठीक है, तो इस वजह से ये पहला गलत है। दूसरा है लोकसभा के, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने के लिए पात्रता रखते हैं, तो देखो ये बिल्कुल ठीक है, ये सही है बिल्कुल, दोनों ही के सदस्य जो हैं संघीय सरकार में मंत्री बनने की पात्रता रखते हैं, पहले ये दूसरा इसमें सही है। ठीक है, और देखो छः माह के अंदर किसी भी सदन की सदस्यता प्राप्त हो जानी चाहिए, यह आर्टिकल 75 में दिया है, अगर कोई सदस्य मंत्री बन जाता है तो उसको, यानी इसको आप ऐसे समझ सकते हो। देखो अगर किसी को मंत्री बनाया जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि उस टाइम वो लोकसभा और राज्यसभा का सदस्य हो, लेकिन ये ज़रूरी है कि अगर वो मंत्री बन जाता है तो उसे छः माह के अंदर या तो लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी किसी एक की सदस्यता लेनी होगी। ठीक है, तभी वो मंत्री रह सकता है, नहीं उसे मंत्री पद आगे फिर छोड़ना पड़ता है। ठीक है, लेकिन मंत्री बनने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो वर्तमान उसी टाइम लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य हो। ठीक है, लेकिन छः माह के अंदर निश्चित बन जाना चाहिए, तो इस वजह से ये दूसरा सही है, इसमें पहला गलत है। तो देख सकते हो ए गलत है, आर सही है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? संघ संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू से संबंधित है, प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति एच सी मुखर्जी, कार्य संचालन समिति के एम मुंशी।
देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, संविधान सभा के निर्माण से संबंधित है ये सभी और समितियों के बारे में दिया हुआ है कि जैसे देखो स्वतंत्रता के बाद भारत में जो संविधान सभा है उसके निर्माण के लिए पहली बैठक बुलाई गई थी 29 अगस्त 1947 को। उसमें एक प्रारूप समिति बनी थी, प्रारूप समिति का गठन किया गया था जिसकी अध्यक्षता की गई थी भीमराव अंबेडकर के द्वारा। ठीक है, तो देखो इसमें ये गलत दिया हुआ है ऑप्शन सी में। ठीक है, ये गलत दिया हुआ है। प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी की जो अध्यक्षता की गई थी भीमराव अंबेडकर ने की थी, इस वजह से इसका आंसर तो ये हो जाएगा। इनके अलावा इसमें छह सदस्य और थे, एक थे इसमें डीपी खेतान सिंह, उनकी मृत्यु हो गई थी तो उनके स्थान पर टीटी कृष्णमाचारी बने थे। एक थे बी एल मित्रा, उन्होंने रिजाइन दे दिया था तो उनके गोपाल स्वामी अयंगर, कृष्ण स्वामी अय्यर, ये छह सदस्य थे। साथ में प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर। लेकिन देखो संविधान सभा की जो प्रधान समितियां थीं वो भी बनी थी, उनके भी बारे में देख लो। जैसे इसमें दिया हुआ है कि जैसे कि संघ संविधान समिति है, संघ संविधान समिति, इसकी अध्यक्षता की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, बिल्कुल सही है। और देखो संविधान इसके पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एक तो ये हो गई संघ संविधान समिति, इसके अलावा एक संघ शक्ति समिति भी थी, उसकी अध्यक्षता भी की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इसमें बी में दिया हुआ है प्रांतीय संविधान समिति, तो इसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही की थी प्रांतीय संविधान समिति की। इसके अलावा एक मौलिक अधिकारों की सलाहकार समिति भी बनी थी, उसकी भी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। अल्पसंख्यक समिति भी बनी थी, इंपॉर्टेंट है अल्पसंख्यक समिति, उसकी अध्यक्षता भी सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा ही की गई थी। अब देखो कार्य संचालन समिति यह पूछी जाती है काफ़ी, के एम मुंशी के द्वारा की गई थी कार्य संचालन समिति की। ठीक है, क्या यह सही है कार्य संचालन समिति की के एम मुंशी के द्वारा की गई थी क्या? देखो ये कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है क्योंकि इसमें जो पहले तीन समितियां दी हुई हैं वो तो बड़ी समिति हैं, लेकिन डी में दिया हुआ है कार्य संचालन समिति, तो ये छोटी समिति है। इसकी अध्यक्षता तो की गई थी के एम मुंशी के द्वारा, लेकिन बड़ी समितियों में एक संचालन समिति है, उसकी अध्यक्षता की गई थी राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। लेकिन जो छोटी समिति है उसमें संविधान सभा के जो कार्यों के लिए समिति बनी थी उसकी अध्यक्षता की गई थी जी वी मावलंकर के द्वारा। संविधान सभा के जो कार्य थे उनके लिए समिति बनी थी, उसकी जी वी मावलंकर के द्वारा की गई थी। लेकिन कार्य संचालन समिति छोटी जो थी उसकी अध्यक्षता डॉक्टर के एम मुंशी के द्वारा ही की गई थी। बड़ी समितियों में संचालन समिति की अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी। एक थी प्रक्रिया के नियम समिति, उसकी अध्यक्षता भी राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी। ठीक है, कंफ्यूज मत होना, इन सभी को अच्छे से रट लेना। ठीक है, देखो एक चीज़ और बता रहा हूँ मैं, दो तीन पॉइंट और बता रहा हूँ कि जैसे देखो भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है कब अपनाया गया था, तो 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था राष्ट्रीय ध्वज। ठीक है, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाया गया था। देखो 1950 में तीन काम हुए थे, 24 जनवरी 1950 को, यानी 24 जनवरी 1950 को ही तीन काम हुए थे, याद रखना। राष्ट्रगान को अपनाया गया, राष्ट्रगीत को अपनाया गया और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का पहला राष्ट्रपति भी चुना गया था। कब? 24 जनवरी 1950 को ये तीनों ही काम हुए थे। राष्ट्रगान को अपनाया गया 24 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को ही राष्ट्रगीत को अपनाया गया।
और 24 जनवरी 1950 को ही भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद को माना गया। लेकिन 22 जुलाई 1947 को इनसे पहले राष्ट्रध्वज को अपनाया गया था, याद रखना, इन सभी को याद कर लेना। भारत के संविधान के निर्माण में दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का टाइम लगा था। और ठीक है, तकरीबन इसमें जो खर्चा आया था तकरीबन चौंसठ लाख रुपए का खर्चा आया था, तकरीबन बता रहा हूँ। और इसमें एक सौ चौंसठ, एक सौ चौदह दिनों के करीब इसमें विचार किया गया था। जो अन्य देशों के, जो लगभग साठ देशों के जो संविधान थे, उनके संविधान पर जो उनके जो प्रारूप बनाया गया था उनको पढ़ करके तकरीबन उसमें 114 दिन का दिन लगा, टाइम लगा था, उसमें विचार किया गया था साठ देशों के संविधानों पर। और फिर इसमें कुल खर्चा आया था तकरीबन चौंसठ लाख रुपए का, याद रख लेना। फिर संविधान 24 जनवरी 1950 की पचास को इसकी अंतिम बैठक बैठक हुई थी और 26 जनवरी 1950 से संविधान जो है लागू हो गया था। देखो, दो कन्फ्यूजन वाले पॉइंट रहते हैं, एक होता है अंगीकृत यानी पारित करना संविधान को और एक होता है लागू करना। तो जो अंगीकृत हुआ था संविधान वो तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, लेकिन पूर्ण रूप से लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, ठीक है, याद कर लेना। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। भारत सरकार ने मातृ एवं शिशु देखरेख की विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन की कार्यान्वयन में तालमेल के लिए किस योजना के तहत एक व्यापक कार्यक्रम चलाने का फैसला किया है? देखो, अगर मैं जल्दी जल्दी बोलता हूँ, अगर मैं थोड़ा बहुत कुछ गलत भी बोल जाऊँ तो उसे आप मैनेज कर लेना, और उसका आपको अगर लगे कि मैं कुछ गलत बोल जाता हूँ तो कमेंट बॉक्स में भेज देना, मैं उसे अगली वीडियो में फिर सही करके बता दिया करूँगा, ठीक है। देखो, भारत सरकार ने मातृ एवं शिशु देखरेख की विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन में तालमेल के लिए किस योजना के तहत एक व्यापक कार्यक्रम चलाने का फैसला किया है? वैसे तो मेरी मेरी तरफ से पूरी कोशिश होती है कि कम से कम गलती हो। देखो, इसमें पहला है सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0, पीएम पोषण योजना, महिला भाग्योदय योजना और नारी वंदना योजना। बताइए इन चारों में से भारत सरकार ने मातृ एवं शिशु देखरेख की विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन में तालमेल के लिए किस योजना के तहत एक व्यापक कार्यक्रम चलाने का फैसला किया है? क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर बताओ, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। देखो, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 योजना, ठीक है, सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 योजना। आगे देखते हैं, अब आगे है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। निम्न में से किस बैंक के द्वारा प्राथमिक क्षेत्र में ऋण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीकृत पूल खरीद परोक्त और सह ऋण बिक्री लॉन्च किया गया है? काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। देखो, बोरिंग महसूस होती होगी, लेकिन अगर आप ऐसे क्वेश्चनों को आसानी से करोगे तो समझ लेना आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। निम्न में से किस बैंक के द्वारा प्राथमिक क्षेत्र में ऋण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीकृत पूल खरीद परोक्त और सह ऋण किसकी बिक्री ऋण बिक्री लॉन्च किया गया है? City Union Bank, Punjab National Bank, Bank of India या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? बताइए।
किस बैंक के द्वारा प्राथमिक क्षेत्र में ऋण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीकृत पूल खरीद फरोख्त और सह ऋण बिक्री लॉन्च किया गया है? देखो इसका सही जवाब हो जाएगा bank of India, option C, bank of India द्वारा प्राथमिक क्षेत्र में ऋण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीकृत पूल खरीद और फरोख्त और सह ऋण बिक्री लॉन्च किया गया है, ये मुंबई में, याद रखना। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही जवाब। आगे देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर सोलह। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने उच्चतम न्यायालय के परिसर में प्रवेश हेतु आगंत आगंतुकों के लिए ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक पास बनाने के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल सुविधा किस नाम से प्रारंभ की है? सर्वोच्च न्यायालय ने उच्चतम न्यायालय के सर्वोच्च न्यायालय ने उच्चतम न्यायालय के परिसर में प्रवेश हेतु आगंतुकों के लिए ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक पास बनाने के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल सुविधा किस नाम से प्रारंभ की है? ई परिसर, ई कोर्ट, सुस्वागतम या आगमन पोर्टल, बताइए। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, सुस्वागतम। इसका सही जवाब क्या होगा? सुस्वागतम। यह एक वेब आधारित और मोबाइल अनुकूलन एप्लीकेशन है जो उपयोगकर्ताओं को लंबी लाइन की कतारों से बचाने में सक्षम बनाएगा, याद रखना। यह काफ़ी महत्वपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सुस्वागत पोर्टल को लॉन्च किया गया है और इसके माध्यम से देखोगे आप तो उपयोग जो करता है उनको जो का, कागज रहित प्रवेश पास मिलेगा इसमें, जिससे पर्यावरण संरक्षण भी होगा। ठीक है, आगे देख लो। निम्न में से किस शहर ने चौथी G twenty sustainable finance working group meeting की मेजबानी की है? चौथी G twenty sustainable finance working group meeting की मेजबानी नई दिल्ली, गुवाहाटी, वाराणसी, बेंगलुरु। देखो इसका सही जवाब option C Varanasi, option C Varanasi. Varanasi Uttar Pradesh का शहर है। शंघाई सहयोग संगठन की एससीओ की यह सांस्कृतिक राजधानी है और चौथी G twenty sustainable finance working group की मीटिंग की गई है वाराणसी में, याद रखना। ठीक है, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। आगे देखो कथन और कारण है इसमें। भारत में कथन है पहले, भारत में स्थायी दलीय व्यवस्था नहीं है, इसके साथ ही क्षेत्रीय दलों की संख्या भी अधिक विद्यमान है। क्या भारत में स्थायी दलीय व्यवस्था नहीं है और इसके साथ ही क्षेत्रीय दलों की संख्या भी अधिक विद्यमान है? कारण है इसमें अत्यधिक संख्या में राजनीतिक दल हैं जो लोकतंत्र के लिए महत्वपूर्ण है। तो बताओ इनमें से कौन सा सही होगा क्वेश्चन नंबर अठारह में।